हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob में। प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। तो दोस्तों, आज हम B.Ed द्वितीय वर्ष चतुर्थ प्रश्न पत्र जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 24। तो चलिए देखते हैं प्रश्न, जनसंख्या शिक्षा को विद्यालय पाठ्यक्रम में सम्मिलित करने में आने वाली बाधाओं का उल्लेख कीजिए। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए उत्तर देखते हैं कि जनसंख्या शिक्षा को विद्यालय पाठ्यक्रम में सम्मिलित करने में क्या-क्या बाधाएं आती हैं। जनसंख्या शिक्षा एक नवीन प्रवर्तन के रूप में विकास हुआ है। इसके माध्यम से छात्रों तथा युवकों में ऐसी जागरूकता तथा संवेदनशीलता का विकास किया जा रहा है जिससे जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रण किया जा सके और मनुष्य जीवन को सुखी एवं समृद्ध बनाया जा सके। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जनसंख्या शिक्षा बहुत ही विकराल रूप में धीरे-धीरे सामने आ रही है, जिसकी वजह से आज समाज में, देश में भुखमरी, बेरोजगारी, खाने पीने, रहने, ये सारी जो समस्याएँ हैं ये जनसंख्या की वजह से ही आ रही हैं। तो इन सब समस्याओं को अभी से ही हमें छात्रों को अवगत कराने की ज़रूरत है, जिससे देश में जनसंख्या वृद्धि को कंट्रोल किया जा सके। तो अभी से ही ये स-, छात्रों को जागरूक करना होगा इस विषय में, जिससे वो अपने आने वाले भावी जीवन में इस महत्व को समझें और परिवार नियोजन जैसी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान दें। विद्यालयी पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा संबंधी बातों को सम्मिलित करने में निम्नलिखित बाधाएँ होती हैं, जिसका उल्लेख निम्नलिखित है। विद्यालयी पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा को शामिल करने के लिए जो जो बाधाएँ आती हैं उसके विषय में चलिए देखते हैं। शिक्षकों तथा कार्यकर्ताओं का प्रशिक्षण। जो भी शिक्षक या कार्यकर्ता जनसंख्या शिक्षा छात्रों को दे रहा है उसका प्रशिक्षित होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। तो चलिए देखते हैं। विद्यालयी पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा को सम्मिलित करने तथा जनसंख्या शिक्षा से संबंधित कार्यक्रमों को सफल बनाने के लिए यह आवश्यक है कि जनसंख्या शिक्षा से संबंधित शिक्षकों और कार्यकर्ताओं को उचित प्रशिक्षण दिया जाए। कहने का सेंस ये है कि जब एक निपुण शिक्षक छात्रों को प्रशिक्षित करेगा, शिक्षित करेगा, तो उसके छात्र भी उस चीज़ में, उस स्किल में निपुण होंगे। यहाँ पर अगर एक शिक्षक जनसंख्या शिक्षा के होने वाले हानियों के बारे में या जनसंख्या शिक्षा के बारे में अधिक अच्छे से जानकारी रखेगा, तभी वो अपने छात्रों को उस विषय में डीपली और ढंग से जानकारी दे पाएगा। इस संदर्भ में वैलेंट महोदय का कथन उल्लेखनीय है। उनके अनुसार चार से छः माह का प्रशिक्षण किसी शिक्षक को जनसंख्या शिक्षा कार्यक्रम में प्रशिक्षित कर सकता है। चार से छः महीने का प्रशिक्षण शिक्षक को जनसंख्या शिक्षा के लिए प्रशिक्षण लेना आवश्यक होता है, जिससे वो उस चीज़ को और अच्छे ढंग से समझे। 1970 में हुई बैंकॉक में आयोजित कॉन्फ्रेंस में जनसंख्या शिक्षा में शिक्षकों और कार्यकर्ताओं के उचित प्रशिक्षण पर भी बल दिया गया। बीएड तथा एमएड के पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा को सम्मिलित कर उसका उचित प्रशिक्षण हो रहा है। अतः कहा जा सकता है कि शिक्षकों को कार्यकर्ताओं का प्रशिक्षण आयोजित करने करके जनसंख्या शिक्षा को अधिक गतिमान बनाने की आवश्यकता है। दोस्तों, कितनी अच्छे ढंग से बात को रखा गया है कि आज जो आप पढ़ रहे हैं, आप एक भावी छात्राध्यापक और छात्राध्यापिका के रूप में हैं, तो यहाँ पर आप अभी से शिक्षक बनने के लिए तैयार हैं। जो आज आप ये शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, कल आप अपने छात्रों को इन सारे विषयों के बारे में जानकारी देंगे, तो कहीं ना कहीं आपको ये प्रशिक्षण मिल रहा है, आप ये प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं अपने छात्रों के लिए, जिससे आप अपने छात्रों को बेहतर ढंग से किसी भी जनसंख्या से संबंधित विषय में जानकारी दे पाएँगे, उन्हें बता पाएँगे उसके होने वाले दुष्परिणामों के बारे में। तो चलिए दूसरा देखते हैं, अभिभावकों की विचारधारा। दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है कि जन कोई भी छात्र एक परिवार में रहता है, परिवार के लोगों का शिक्षा स्तर क्या है ये डिपेंड करता है अभिभावकों की विचारधारा पे। तो चलिए देखते हैं, जनसंख्या शिक्षा में दी जाने वाली अनेक प्रकार की विषय जैसे परिवार नियोजन, यौन शिक्षा, सीमित परिवार आदि पर अधिकांश अभिभावकों की विचारधाराएँ एक समान नहीं होती। कुछ अभिभावक इसे स्वीकार करते हैं तो कुछ इसका विरोध करते हैं, इसे समाज विरोधी बताते हैं। इस संदर्भ में हेराल्ड होवे महोदय का कथन है कि उल्लेखनीय है कि उनके अनुसार जनसंख्या शिक्षा परिवार नियोजन तथा जन्म दर रोकने की ही शिक्षा नहीं है, यह यौन शिक्षा, परिवार नियोजन आदि की चर्चा किए बिना जनसंख्या वितरण, जन नियंत्रण आदि की शिक्षा है। यह यौन शिक्षा की चर्चा किए बिना ही बताया जा सकता है कि जनसंख्या नियंत्रण करने में उपलब्ध साधनों का उत्तम उपयोग किया जा सकता है।
होवेलैंड, जेनिस तथा केली के शोध से यह पुष्ट होता है कि शिक्षात्मक बातों की सिखाना सरल कार्य होता है, जबकि सामाजिक आदर्श के विपरीत बातों को सिखाना कठिन होता है। इसलिए जनसंख्या शिक्षा कार्यक्रम में चलाया जाना चाहिए कि लेकिन विवादास्पद बातों को इस, इसको अलग रखा जाए। विवादास्पद बातें जो हैं समाज में, उससे शिक्षा को अलग करते हुए जो भी शिक्षा दी जाए वो बच्चों के हित को ध्यान में रखते हुए दी जाए। यहाँ पे कहने का सेंस ये है कि आज आपको जनसंख्या शिक्षा के माध्यम से परिवार नियोजन, जन्म दर, ये सब चीज़ें और यौन शिक्षा के विषय में बताया जाए, जिससे कहीं ना कहीं लोगों में जागरूकता पैदा हो। जैसा कि आप जानते हैं कि जनसंख्या वृद्धि में कहीं ना कहीं शिक्षा का एक महत्वपूर्ण रोल होता है। तो यौन शिक्षा और परिवार नियोजन में आप अगर नारी शिक्षा को महत्वपूर्ण देखते हैं तो नारी शिक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। एक नारी अगर पढ़ी लिखी है तो वो केवल परिवार को ही शिक्षित नहीं करेगी, अपने समाज, अपने राष्ट्र को भी शिक्षित करेगी, जिससे उसका देश खुशहाली की तरफ बढ़ेगा। परिवार में अगर एक नारी शिक्षित है तो वो परिवार नियोजन की तरफ भी ध्यान देगी और परिवार में जो व्यक्ति हैं उनके उचित पालन पोषण से लेकर के उनके विकास पर भी ध्यान देगी, उनके आर्थिक विकास से से भी ध्यान दे लेगी। हर कार्य वो सफलतापूर्वक करेगी क्योंकि वो एक शिक्षित महिला है। तो यहाँ पर परिवार नियोजन और यौन शिक्षा और जनसंख्या वितरण और नियंत्रण, ये सारी शिक्षाएँ आपके जनसंख्या शिक्षा के अंतर्गत ही दी जाती हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जनसंख्या शिक्षा विषयों को विद्यालयी विषयों से संबंधित करना। दोस्तों, विद्यालयी विषयों में जनसंख्या शिक्षा को प्राथमिक स्तर पर अलग स्वतंत्र विषय के रूप में लागू करना ठीक नहीं होता है। इसलिए प्राथमिक स्तर पर जनसंख्या शिक्षा को अन्य विषयों से समन्वित करके पढ़ाया जाना चाहिए। अभी प्राथमिक स्तर पर बच्चा उतना संज्ञान उसका उतना अच्छा नहीं होता है कि वो सारे विषयों के बारे में जान पाए। तो अगर वो एक उसके जो मेन सब्जेक्ट हैं, चाहे वो आपका हिंदी, इंग्लिश, मैथ हो, तो हिंदी से कनेक्ट कर करके, जैसे हिंदी में परिवार नियोजन से संबंधित विषयों को परिवार और संयुक्त परिवार, इस तरह के जो पाठ होते हैं या जो भी उनसे रिलेटेड विषय हैं, उन सारे सब के बारे में उनको बताया जाए पाठ के माध्यम से। जैसे तो इन सारी चीज़ों के विषय में वो जानेंगे। जनसंख्या के बारे में अप्रत्यक्ष रूप से पाठ में रखा जाए कि जहाँ पे अधिक लोग रहेंगे वहाँ पे आवश्यकता की पूर्ति नहीं हो पाएगी, जहाँ पे कम लोग रहेंगे वहाँ पे आवश्यकताएँ आवश्यकताएँ बहुत ही अच्छे ढंग से पूरी हो जाएँगी। तो इस तरह से बच्चा सब्जेक्ट को कनेक्ट करके पढ़ना तो सीखेगा ही, साथ ही उसे ये एहसास होगा कि अधिक लोग होने से चीज़ों की जो आवश्यकता होती है वो पूर्ण पूरी नहीं हो पाती है, लेकिन कम लोगों के होने से आवश्यकता की पूर्ति आसानी से हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें बच्चा अच्छे से कनेक्ट कर पाएगा और सीखेगा। तो इस तरह से विद्यालय विषयों से संबंधित करके भी जनसंख्या शिक्षा को पढ़ाया जा सकता है। साथ ही इस स्तर पर हम देखेंगे माध्यमिक स्तर पर एक समन्वित पाठ्यक्रम अलग से बनाया जाना चाहिए। साथ ही इस स्तर पर सामाजिक विज्ञान विषय, इतिहास, भूगोल, अर्थ, अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र, साहित्य, गणित, सामान्य विज्ञान, जीव विज्ञान, स्वास्थ्य विज्ञान आदि विषयों के साथ समन्वय करके जनसंख्या शिक्षा को पढ़ाया जा सकता है। दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। आज आप भावी, आज आप एक छात्राध्यापक, छात्राध्यापिका हैं, कल आप एक शिक्षक होंगे, तो आप अपने विषय के साथ जनसंख्या शिक्षा को किस आधार पर कनेक्ट करेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप बच्चों को किस तरह से जनसंख्या से होने वाली हानियों के विषय में बताएँगे, जनसंख्या से होने वाले दुष्परिणामों के विषय में बताएँगे, ये चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं। एक विषय को पढ़ाना, शिक्षक के लिए एक विषय पढ़ाना अलग बात होती है और उस विषय के साथ अन्य विषयों को कनेक्ट करना वो शिक्षक की निपुणता को दर्शाता है। वो किसी भी विषय को किस ढंग से पढ़ाता है कि बच्चा उससे अपने आप को कनेक्ट कर पाए, परिवार को कनेक्ट कर पाए, समाज को कनेक्ट कर, कर पाए और देश के विकास को कनेक्ट कर पाए, ये एक निपुण शिक्षक के ऊपर डिपेंड करता है। विद्यालयी पाठ्यक्रम में परिवर्तन और संशोधन करते समय यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि विभिन्न विषयों के पाठ्यक्रमों में लचीलापन हो, जिससे शिक्षकों को उन विषयों के साथ जनसंख्या शिक्षा कार्यक्रम को समन्वित करने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है। जो पाठ्यक्रम होना चाहिए वो बहुत ही यहाँ पे कह रहे हैं कि लचीला होना चाहिए, जिससे अन्य विषयों के साथ उसको समन्वित करने में कठिनाई का सामना ना करना पड़े। यहाँ पे देखिए, विभिन्न विषयों के पाठ्यक्रमों में लचीलापन हो, जिससे शिक्षकों को उन विषयों के साथ जनसंख्या शिक्षा को समन्वित करने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है।
यहाँ पे संशोधन करने की बात हो रही है कि जब विद्यालय पाठ्यक्रम में परिवर्तन और संशोधन करते समय यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि विभिन्न विषयों के पाठ्यक्रमों में लचीलापन हो। लचीलापन होगा तभी वो जनसंख्या शिक्षा को उससे कनेक्ट कर पाएँगे। एक शिक्षक अपने विषय को किस तरह से कनेक्ट करेगा, वो पाठ्यक्रम के पर भी आधारित होता है। जब पाठ्यक्रम उस तरह का होगा तभी आप विषयों को कनेक्ट कर पाएँगे। हालाँकि ये सारी समस्याएँ हमारी नहीं हैं, ये पाठ्यक्रम हमारे एन सी ई आर टी वगैरह निर्धारित करते हैं, तो उनकी, उनको ये, वो सारी चीज़ें ये ध्यान में रख कर निर्धारित करते हैं कि जो पाठ्यक्रम हम अपने बच्चों के लिए रख रहे हैं वो उस पाठ्यक्रम को पढ़ के उसका प्रभाव उनके परिवार, समाज, देश और राष्ट्र पर पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें वो ध्यान में रखकर ही पाठ्यक्रम को निर्धारित करते हैं। कुछ विद्वान इस बात पर बल देते हैं कि जनसंख्या शिक्षा को विद्यालयी पाठ्यक्रम में माध्यमिक स्तर से शामिल किया जाना चाहिए। उनका कहना है कि इस स्तर पर बच्चे समझदार हो जाते हैं और वे जनसंख्या शिक्षा संबंधी तथ्यों को ग्रहण करने योग्य हो जाते हैं। इस आयु स्तर के बाद छात्रों का विवाह हो जाता है, इसलिए उन्हें परिवार नियोजन और जनसंख्या शिक्षा की बातें बताना अर्थपूर्ण लगती है। इसलिए कहा जा सकता है कि जनसंख्या शिक्षा को विद्यालय पाठ्यक्रम में लागू करने में स्तर बाधा उत्पन्न करती है। यहाँ पे कह रहे हैं कि जो जनसंख्या शिक्षा पाठ्यक्रम है वो माध्यमिक स्तर पर ही लागू कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आज भी बेरोजगारी, आर्थिक स्थिति की वजह से जो बच्चे अपना पढ़ाई बाधित कर देते हैं या आगे की शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते हैं या कम उम्र में ही उनका विवाह हो जाता है, तो जब वो कम उम्र में ही इन सारी चीज़ों को पढ़ लेंगे तो उनको ये सारी चीज़ों के विषय में पता रहेगा, तो आगे वो अपने परिवार को नियोजित भी करेंगे और देश के लिए एक कुशल नागरिक के रूप में अपने देश के विकास में अग्रसर होंगे। तो इसलिए कुछ विद्वानों का ये कथन है कि माध्यमिक स्तर पर ही जनसंख्या शिक्षा को शामिल करना चाहिए। नंबर फाइव देखते हैं शोध। प्रायः यह देखने को मिलता है कि जनसंख्या शिक्षा को लोग कम महत्व देते हैं। यही कारण है कि जनसंख्या शिक्षा पर बहुत कम शोध कार्य हुए हैं। इसमें सम्मिलित अनेक विषय तथा सिद्धांतों के संबंध में भी बहुत कम कार्य हुआ। जो कार्य हुए भी हैं उसमें प्रश्नावली के माध्यम से ही प्रतिक्रिया लेने का प्रयास किया गया। जनसंख्या शिक्षा पर शोध न होने के कारण जो भी प्रयास किए गए उन प्रयासों को प्रभाव का अध्ययन नहीं पाया, हो पाया है। इसलिए इन प्रयासों से जितना लाभ हमें मिलना चाहिए उतना लाभ हमें नहीं मिल पाया। अतः जनसंख्या शिक्षा कार्यक्रम को सुचारू रूप से संचालित करने, विद्यालय पाठ्यक्रम में नियमित रूप से शामिल करने के लिए हमें इनमें शोध को बढ़ावा देना होगा, जिससे इनके संबंध में जो भी प्रयास हो उस प्रभाव को लोग लाभान्वित हो सकें। दोस्तों, जनसंख्या शिक्षा एक नवीन विषय है, तो इसलिए इस विषय में बहुत ही कम शोध कार्य हुए हैं। लोग इस विषय की तरफ बहुत ही कम ध्यान दिए हैं, जिससे कहीं ना कहीं इसमें अभी भी शोध कार्य ना होने की वजह से जो पाठ्यक्रम की कमी है वो कमी देखने को मिलती है, जिसकी वजह से शिक्षण कार्य जिस जिससे शिक्षक अपने छात्रों को अधिक से अधिक ज्ञान दे पाए, वो सारे चीज़ों का अभाव है। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देखी कि किस तरह से जनसंख्या शिक्षा विद्यालयों में और विद्यालयों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए, छात्रों से परिवार, समाज और देश के लिए एक विकासशील विषय के रूप में सामने आया है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और प्लीज़ अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।